नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. सो Delhi में जो Israel की एम्बेसी है उसके पास एक ब्लास्ट हुआ है। ना Israel यहाँ पे अपने आप कह रहा है कि ये एक Terror Attack है। Delhi Police ने यहाँ पर यह कहा है कि कोई मिस्चीवियस सा अटैक है, कुछ लोग सेंसेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर अभी के लिए इंडिया ने अपनी तरफ से इसको एक Terror Attack नहीं कहा। Israel बाय the way इस अटैक के बाद काफ़ी अलर्ट है। दुनिया भर में जो भी Israel की एम्बेसीज हैं, जो इनके इंपॉर्टेंट ऑफिसेज हैं, वहाँ पे उन्होंने कर दिया है हाई अलर्ट। और जिस दिन ये अटैक हुआ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको समझना होगा। आज है जनवरी 29 2021। आज के दिन इंडिया और Israel सेलिब्रेट कर रहे हैं अपने रिलेशंस के एस्टैब्लिशमेंट का ट्वेंटी नाइन्थ एनिवर्सरी। जी हाँ, जनवरी 29 1992 को इंडिया और Israel, यहाँ पे आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे है Israel, इन दोनों देशों ने अपने रिलेशंस को फॉर्मली डिक्लेयर किया था। और तब से हम देख रहे हैं कि दोनों ग्रेट नेशंस ने काफ़ी तरक्की करी है in the field of defence, science and tech. और एक और इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि आज 29 जनवरी 2021 को Israel ने 6000 नई लाइट मशीन गन सप्लाई करी है to the Indian army. Indian army ने टोटल, अ, पिछले साल के फरवरी मंथ में 16,000 ऐसी इजरायली लाइट मशीन गन्स करी थी ऑर्डर। तो यहाँ पे हम समझ सकते हैं कि Israel क्यों इस एक्सप्लोजन को ट्रीट कर रहा है एक आतंकवादी हमले की तरह। और अमित शाह जो हमारे होम मिनिस्टर हैं ये पूरी सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं। इंटरनेशनल मीडिया ने इसको ऑलरेडी कवर करना स्टार्ट कर दिया है। पाकिस्तान और चाइना बाय the way इस टॉपिक में बहुत इंटरेस्टेड हैं। यहाँ पे आप देखोगे सीएनए का आर्टिकल है। CNA by the way China backed एक न्यूज आउटलेट है। Explosion outside Israeli embassy heightens New Delhi nerves, same title same wording आपको पाकिस्तानी आर्टिकल में भी मिलेंगी। यहाँ पे आप देखेंगे डॉन का आर्टिकल है, सेम बात ये भी कह रहे हैं। और ये बहुत बड़ा इवेंट है। पहली बात तो आपको दिखाता हूँ कि Israel की जो एम्बेसी है Delhi में ये है कहाँ पर। यहाँ पर मैं डायरेक्टली जूम इन कर रहा हूँ towards the Israeli embassy in New Delhi. ये हम जूम इन कर रहे हैं टुवर्ड्स न्यू Delhi और ये जो लोकेशन है ये बहुत पॉश है। आप देखेंगे यहाँ पे जो सड़क जारी है, एक टाइम पे इसका नाम था औरंगजेब रोड, 2014 में इसका नाम बदल के कर दिया गया doctor A P J Abdul Kalam road. और ये embassy of Israel है यहाँ पर। फिर बिल्कुल आप पास में देखोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंडियन पार्लियामेंट। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है, इंडिया का VVIP, very very important area. फिर यहाँ पे आप देखोगे ये प्रेसिडेंट्स हाउस है। तो अगेन इस लोकेशन के पास कैसे, पहली बात तो एक ब्लास्ट हो गया, यही बहुत बड़ी बात है। और जो डिटेल्स सामने आई हैं ये पता लगा है कि किसी ने शायद, अ, कोई एक्सप्लोसिव डिवाइस गाड़ी के बाहर फेंका है या फिर गाड़ी के पास रख के चला गया, मगर ब्लास्ट की इंटेंसिटी इतनी थी कि आसपास की जो बहुत सारी गाड़ियां उनके जो शीशे हैं उसको भी डैमेज हुआ है यहाँ पर। सो अगेन किस तरीके से Delhi के इतने सिक्योर एरिया में ये सब हो गया, इससे काफी बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है। और हमको यहाँ पर यह भी सोचना होगा कि हमारे देश की कैपिटल की क्या इमेज जारी है लगातार दुनिया भर में। जब डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पे आए उस वक्त यहाँ पे दंगे हुए हैं। फिर हमने रिसेंटली देखा कि 2021 के 26 जनवरी को कैसे वायलेंस हुआ यहाँ पर। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं ब्लास्ट भी हो रहा है। तो Delhi की इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर कुछ बड़े स्टेप्स लेने होंगे इन द फ्यूचर, नहीं तो इंडिया की इमेज इस तरीके से काफी हर्ट होगी इन द फ्यूचर.
और इस ब्लास्ट की सीरियसनेस को समझते हुए हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने यहाँ पर यह कहा है कि अभी मैंने यहाँ पर बात करी है Israel के विदेश मंत्री से गैबी एशकेनाज़ी से, और हमने यहाँ पे इनको दिया है आश्वासन कि हम बिल्कुल इसको सीरियसली लेंगे, we will take this very seriously. हमने एश्योर किया उनको कि कंप्लीट प्रोटेक्शन होगी यहाँ पर एम्बेसी की और इजरायली डिप्लोमेट्स की। मैटर अभी है इन्वेस्टिगेशन के अंडर और जो भी इस ब्लास्ट के पीछे है इसको हम स्पेयर नहीं करेंगे। इसके अलावा जो इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोभाल, इन्होंने भी बातचीत करी है with the head of Israeli national security Meir Ben Shabbat. इन्होंने इनको ये कहा है कि हम आपको अपडेट्स प्रोवाइड करते रहेंगे जो भी यहाँ पे हुआ है। Israel अपनी तरफ से ऑफकोर्स ये मानता है कि ये है एक Terror Attack, इससे पहले भी ऐसा अटैक हो चुका है और फिर हम देख रहे हैं कि 2021 में ऑलमोस्ट सेम टाइप का अटैक हुआ है। और यहाँ पे आप देखेंगे Delhi के सीएम अरविंद केजरीवाल ने भी यहाँ पर कहा है कि हम कंसर्न है इस ब्लास्ट को लेकर, और Israel के पीएम ने भी यहाँ पर यह कहा है कि we have complete faith in Indian security, full confidence है, हमें यकीन है कि इंडिया प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा टू इजरायलीज। ये देखिए काफ़ी अच्छी बात है, रिलेशन जब स्ट्रांग होते हैं तो इमीडिएटली उनके पीएम ने यहाँ पर यह कहा है कि we have complete faith and confidence in Indian security. मगर मैं आपको ये बता दूं, ऐसा अटैक इससे पहले हो चुका है 2012 में। जी हाँ, 2012 में भी एक ब्लास्ट हुआ था near the embassy of Israel in New Delhi. उस वक्त Israel के जो डिप्लोमेट है टू इंडिया, उनकी पत्नी को चोट आई थी और उनका जो ड्राइवर था उसको भी चोट आई थी, कुछ और लोग भी यहाँ पे घायल हुए थे। मेन जो डिप्लोमेट है यहाँ पे उनकी पत्नी को काफ़ी इंजरीज हुई थी। और उसी time actually almost same day को ही जो Israel की एम्बेसी है जॉर्जिया में, उस पर भी अटैक हुआ था। तो इंटरनेशनली आप अगर देखो तो ऑन एवरेज Israel की एम्बेसी पे सबसे ज़्यादा आपको अटैक दिखेंगे, चाहे वो मिडल ईस्ट हो, अफ्रीका हो, यूरोप हो, कहीं भी हो। और सबसे अजीब बात यहाँ पर यह है, आप शायद ये जान के हैरान होंगे कि 2012 में जब अटैक हुआ था Israel की एम्बेसी पर, तब उस वक्त आरोप आया था ईरान पर, और यह आरोप एक्चुअली लगाया था Delhi Police के कॉप्स ने। यहाँ पे आप देखोगे उस वक्त का आर्टिकल है 2012 का from Times of India, cops name Iran military arm Revolutionary Guard, जो ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड है जिनको ट्रंप ने टाइटल दिया था एक टेरर ग्रुप का, उसने ये अटैक कैरी आउट किया था। उस वक्त कुछ कॉप्स ने यह क्लेम किया, हालांकि इंडिया ने ऑफिशियली यूएन में या फिर किसी इंटरनेशनल फोरम में ईरान पर कभी आरोप नहीं लगाया Israel की एम्बेसी पे अटैक करने का इन इंडिया। मगर यहाँ पे आप देखेंगे आपको 2012 के प्लेंटी आर्टिकल्स मिलेंगे, Israel embassy car blast case, Iranian spies did it, says Delhi police. Now क्या यहाँ पे मैं आपको ये कह रहा हूँ कि इस बार भी ईरान ने कराया है? ऑब्वियसली नहीं, ये हमको अभी पता नहीं है, कोई भी पीछे हो सकता है इसके। हमें यहाँ पे पहली बात तो खुद को देखना होगा जो हुआ ये, this is a bit of an embarrassment for India. ये एक वीवीआईपी एरिया है और अभी 26 जनवरी परेड खत्म हुई है और 26 जनवरी परेड के बाद एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट होता है बीटिंग द रिट्रीट। ये भी इस वक्त हो रहा है Delhi के सेंटर में। फिर जो रिलेशंस हैं उनकी एनिवर्सरी सेलिब्रेट आप कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि एटलीस्ट सिक्योरिटी तो और ज़रा हाइटेंड होगी, मगर यहाँ पे कुछ ऐसा दिखा नहीं और कोई आदमी ऐसे इस टाइप का अटैक करके चला गया। सो एज इंडियंस हमको ये बात समझनी होगी कि हम लोग रहते हैं एक ऐसे रीजन में जहां पर तीन मेजर कंट्रीज हैं, ये Israel को ना एक्सेप्ट करती हैं, ना इनके कोई रिलेशंस है विद Israel, और ओपनली कई बार इन कंट्रीज में Israel के अगेंस्ट पॉलिटिकल रैलीज भी निकलती है। फॉर एग्जाम्पल, इस ब्लास्ट के सिर्फ कुछ ही दिन पहले, अब ये कोइंसिडेंस मान लो या जैसे भी ये आप पे डिपेंड करता है, सिर्फ कुछ ही दिन पहले पाकिस्तान में हुई थी एक मैसिव एंटी Israel रैली। जी हाँ, रैली अगेंस्ट करप्शन नहीं, भूख के खिलाफ नहीं, हजारों लोग इकट्ठे हुए Israel, जो दूर हजारों किलोमीटर दूर कोई देश है, उसके खिलाफ लोग इकट्ठे हुए और यहाँ पे डिमांड ये थी कि कभी भी पाकिस्तान Israel को एक्सेप्ट नहीं करेगा और इंटरनेशनली पाकिस्तान को Israel के खिलाफ एक्शन भी लेना चाहिए। यहाँ पे आप देखेंगे आर्टिकल है फ्रॉम द जेरूसलम पोस्ट, ये एक और आर्टिकल है। और एक्चुअली जो ये रैली थी पाकिस्तान की, इसका नाम था Israel अनएक्सेप्टेबल मिलियन मार्च। इसमें इन्होंने काफ़ी लोग इकट्ठा कर लिए थे, लोगों ने यहाँ पे Israel के खिलाफ नारे लगाए, प्रोपेगेंडा हुआ। तो पाकिस्तान में अगेन एक ह्यूज पॉपुलेशन है जो Israel के अगेंस्ट है, रेगुलरली उनको प्रोपेगेंडा दिया जाता है। ऑलमोस्ट सेम केस आप देखोगे अफगानिस्तान और बांग्लादेश में भी। जी हाँ, आप अगर इस रीजन में देखो तो नेपाल और भूटान ये दोनों तो एक्सेप्ट करते हैं Israel को, कोई इशू नहीं है। बाकी अफगानिस्तान नहीं करता, पाकिस्तान नहीं करता, बांग्लादेश भी Israel को एज ए कंट्री एक्सेप्ट नहीं करता। और काफ़ी बार पॉलिटिकल पार्टीज यहाँ पे या कुछ ग्रुप्स जो है रेडिकल ग्रुप्स, ये रैलीज करते हैं अगेंस्ट Israel. तो हमें सोचना होगा कि ऐसे रीजन में हम रहते हैं, तो इसलिए Israel की एम्बेसी को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन हमेशा प्रोवाइड करनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह भी है कि Delhi की जो इमेज बार बार दुनिया भर में जा रही है, इसको भी चेंज करना होगा हमें। Delhi की ओवरऑल सिक्योरिटी भी बढ़ानी होगी। कब आपको लास्ट टाइम सुनने में आया था कि बीजिंग में इस टाइप के प्रोटेस्ट हो रहे हैं, लगातार यहाँ पे दंगे हो रहे हैं, यहाँ पे ब्लास्ट हो गया। एटलीस्ट कंट्रीज़ की जो कैपिटल है वहाँ पर बहुत ही रेयरली ऐसे इवेंट्स होते हैं, हमारे यहाँ ऐसा है नहीं, रेगुलरली ऐसे इवेंट्स हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं Delhi की जो इंटरनल सिक्योरिटी है वहाँ पे भी हमको फोकस करने की आवश्यकता है। We need to make sure that at least the capital of India is safe and secure. So अभी के लिए ये है एंड इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.